हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जिस चैप्टर के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं वो है चैप्टर आपका vector space. Vector space क्या होता है वो जानने से पहले हमें इन दो चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए, internal composition and external composition. Internal composition क्या है तो इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, एक सेट अपनी तरफ से अज्यूम कर लेते हैं। एक सेट जिसमें कई सारे एलिमेंट्स हैं, हमने ये अज्यूम कर लिया। अब क्या करते हैं, हम यहाँ के किसी भी दो एलिमेंट्स को पिक कर लेते हैं। जैसे सपोज कर लो मैंने ए और बी को यहाँ से पिक कर लिया, ठीक है। अब ये ए और बी को अगर मैं ऐसे लिखूं, कैसे लिखूं, ए एस्ट्रिक बी, ये बाइनरी कंपोजिशन है। इसका क्या मतलब होता है अभी समझ जाओगे। तो अगर मैं ए और बी के बीच में एक सिंबल डाल दूं और ये कुछ ऐसे लिखूं, और यहाँ पर इसका मतलब कुछ भी हो, इसको सॉल्व करने से जो भी कुछ आए वो भी आपका किसके अंदर आए, एक सेट के अंदर ही आए। इसको सॉल्व करने के बाद भी जो आंसर आए वो इसी सेट ए सेट के अंदर ही आए, और उसके साथ ये यूनिक हो। यूनिक का मतलब पहले से इस तरह का कोई एलिमेंट जो है ए सेट में नहीं है। तो ये जो कंपोजिशन है हमारे पास, इस तरह के कंपोजिशन को हम बोलते हैं इंटरनल कंपोजिशन। ये समझ में आ गया। अब इसका मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है, अभी के लिए कुछ भी हो सकता है। हमें सिर्फ यहाँ इंटरनल कंपोजिशन की डेफिनेशन को समझना था। अब हम आते हैं एक्सटर्नल कंपोजिशन। अब एक्सटर्नल कंपोजिशन समझने के लिए हम यहाँ पर दो सेट ले लेते हैं, एक सेट we ले लेते हैं और एक सेट अपनी तरफ से एफ ले लेते हैं। ठीक हो गया, हमने यहाँ पर दो सेट यहाँ पर अज्यूम कर लिए। अभी जो we set है इसके एलिमेंट सपोज एक्स वाई है, और जो एफ सेट है सपोज उसके एलिमेंट्स हैं अल्फा बीटा। ठीक हो गया। ध्यान रखना यहाँ पर हमने सिर्फ एक ही सेट लिया था और उन्हीं के एलिमेंट्स के बीच में हमने कंपोजिशन लगाया, ठीक है, कोई भी ऑपरेशन हमने फिट कर दिया। अब हमने दो डिफरेंट सेट्स ले लिए। अब ये दो डिफरेंट सेट लिए तो यहाँ से एक एलिमेंट ले लेता हूँ मैं और यहाँ से एक एलिमेंट ले लेता हूँ। अब इन दोनों एलिमेंट्स के बीच में एक कंपोजिशन फिट कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये है ओ, तो एक्स ओ अल्फ़ा अगर हम इसको सॉल्व करें और जो मेरे पास रिज़ल्ट आए वो रिज़ल्ट या मेरे पास जो एलिमेंट आए वो एलिमेंट we का ही एक वी का ही एक एलिमेंट आ जाए, मतलब ये पूरा का पूरा क्या हो जाए, वी का ही एक एलिमेंट आ जाए, तो इस कंपोजिशन को, ये जो ओ है ये भी कुछ भी हो सकता है, अभी हमें कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन आगे हम पढ़ेंगे तो ये वाला कंपोजिशन हमारे पास प्लस होगा और ये वाला कंपोजिशन हमारे पास मल्टीप्लाई होगा। तो इसीलिए ये अगर हमारे पास V के अं-, अंदर आ रहा है, ये वाला एलिमेंट V का ही एक एलिमेंट बन रहा है, तो इस वाले कंपोजिशन को हम बोलेंगे एक्सटर्नल कंपोजिशन। तो आपको ये दोनों चीज़ें यहाँ पर समझ में आ गई होगी। इन दोनों चीज़ों को समझ में आने के बाद अब हम फाइनली स्टार्ट करते हैं कि vector space होता क्या है। अब vector space की डेफिनेशन आपके सामने लिखी हुई है, मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसको समझाता हूँ। हमारे पास let F plus dot be a field, ध्यान रखना ये प्लस और ये डॉट यहाँ पर दो कंपोजिशंस हैं विद फील्ड एफ। इसका क्या मतलब है? पहले तो ये एफ का मतलब समझ में आना चाहिए। एफ क्या है? असल में एक सेट है। इस सेट के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं और ये जो एलिमेंट्स हैं इनको कहा जाता है स्केलर्स। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जितने भी एलिमेंट्स हैं ये आपस में प्लस भी हो सकते हैं, आपस में मल्टीप्लाई भी हो सकते हैं, और ऐसा करने पर जो आंसर आएगा वो भी इस एफ का ही क्या होगा, एक एलिमेंट होगा। ये मतलब है एफ बी अ फील्ड का। The elements of F will be called scalars, यहाँ तक मैंने आपको बता दिया। अब एक और हमने यहाँ पर सेट अज्यूम करना है और वी नाम दे दिया हमने उस सेट का, और इस सेट के अंदर भी बहुत सारे एलिमेंट्स हैं। ठीक हो गया। अब ये जो एलिमेंट्स हैं इनको कहा जाती है, let V be a non empty set. ठीक है, नॉन एम्प्टी का मतलब खाली नहीं है, एलिमेंट्स होने ही होने चाहिए, जिसके elements will be called vectors. अब ये वेक्टर्स नाम समझकर वेक्टर अलजेब्रा का वेक्टर्स मत समझ लेना, वेक्टर्स इनके एलिमेंट्स को कहा जाता है। ठीक है, नाम है इनके एलिमेंट्स का, क्या है, वेक्टर्स है। ठीक हो गया, ये समझ में आ गया होगा। तो अब हमने यहाँ पर दो सेट ले लिए हैं, फाइनली आपको ये समझ में आ गया हो यहाँ तक। अब ये जो वी सेट है, ये जो वी सेट दिख रहा है, इसी वी सेट को vector space कहा जाता है ओवर दिस फील्ड. ठीक है, इटसेल्फ ये vector space कहीं भी नहीं कहा जाएगा, इस वी सेट को vector space कहा जाएगा ओवर दिस फील्ड, मतलब इसके साथ ही कहा जाएगा। तो वी जो सेट है वो एक vector space माना जाएगा ओवर दिस फील्ड एफ।
कब माना जाएगा? अब हम आगे देखते हैं। माना तब जाएगा अगर यहाँ पर दो कंपोजिशन भी डिफाइंड हों। ध्यान रखना, हमने वी सेट लिया, हमने ऊपर एफ सेट लिया विथ प्लस माइनस, मतलब पूरा का पूरा एक फील्ड हो गया। तो वी को, वी सेट को हम vector space कहेंगे ओवर दिस फील्ड एफ, तब कहेंगे जब ये वी जो है ये डिफाइंड होगा बाय टू कंपोजिशंस, एक है इंटरनल कंपोजिशन और दूसरा क्या है स्केलर मल्टीप्लिकेशन। क्या मतलब है? There is defined an internal composition in V, मतलब वी में जो है वो इंटरनल कंपोजिशन क्या हो, डिफाइंड हो। अब इसका मतलब प्रॉपरली समझेंगे, इसका मतलब क्या है, there is defined an internal composition V called addition of vectors. और दूसरा क्या है, एक और चीज़ डिफाइंड होनी चाहिए, वो क्या है, there must be defined an external composition in V. इसका भी मतलब समझेंगे अभी हम पूरा कि external composition V over F called scalar multiplication, मतलब ये दो चीज़ें डिफाइंड होनी चाहिए, प्लस और ये डॉट डिफाइंड होना चाहिए between these vectors. Between these vectors का मतलब समझा चुका हूँ, वी के जो एलिमेंट्स हैं उनको वेक्टर्स कहा जाता है, तो वो जो एलिमेंट्स हैं उनके बीच में ये भी डिफाइंड होना चाहिए, उनके बीच में ये भी डिफाइंड होना चाहिए, तभी हम वी को vector space कहेंगे। तो अब इन दोनों को हम अच्छी तरह की समझ लेते हैं कि इन दोनों का असल मतलब है क्या। तो बच्चों ये आप देख सकते हैं, मैं आपको पहले ही बता रहा था कि ये इस चीज़ का मतलब मैं समझाने वाला हूँ। इस चीज़ का मतलब ये है कि जो वी के एलिमेंट्स हैं उनके बीच में जो ये वाला कंपोजिशन है ये एग्जिस्ट करता है, जिसको कहते हैं एडिशन ऑफ वेक्टर्स। ठीक है, जब वी के एलिमेंट्स के बीच में ये वाला कंपोजिशन एग्जिस्ट करे, ठीक हो गया, तो उस केस में वी को vector space कहा जाएगा ओवर एफ। अब ज़रा इसको ठीक से समझ लें। आप यहाँ जितनी भी प्रॉपर्टीज़ देख पा रहे हैं, हर प्रॉपर्टीज़ में आपको प्लस सिंबल दिख रहा होगा, और यहाँ पर जो एक्स वाई हैं ये वी के एलिमेंट्स हैं जिनको वेक्टर्स कहा जाता है। तो जब आप वेक्टर्स को ऐड कर रहे हैं तो उसको कहते हैं हम एडिशन ऑफ वेक्टर्स। यही कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो अगर वी जो सेट है वो अगर सेटिस्फाई कर दे तो हम वी को बोलेंगे vector space over this field F under this internal composition. तो चलिए चेक करते हैं पहली प्रॉपर्टी क्या है। तो properties of addition of vectors में या प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन में पहली प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी। इसका मतलब ये है कि अगर एक्स और वाई दो एलिमेंट्स हैं वी सेट में, तो इन दोनों वेक्टर्स को अगर आप जोड़ोगे तो जो नया एलिमेंट आएगा वो भी वी को ही बिलोंग करेगा, वी में भी आएगा।
अगला है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। इसके लिए हमने तीन एलिमेंट्स ले लिए हैं वी में, पहले ऐसे ऐड किया है और फिर इस तरीके से ऐड किया है, तो दोनों केस में सेम रिजल्ट आना चाहिए। तीसरा है एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी। इसका क्या मतलब है? ये सिंबल है there exist, there exist an element. इसका मतलब है एक एलिमेंट ऐसा होगा वी में जिसको ज़ीरो का है। ध्यान रखना ये बोल्ड लेटर से मैंने यूज़ किया है। बोल्ड लेटर का मतलब ये एक ज़ीरो वेक्टर है, इसको ज़ीरो वेक्टर कहते हैं, यहाँ पर नाम इसका ज़ीरो वेक्टर है। तो अगर वी के किसी एलिमेंट के साथ हम ज़ीरो को ऐड करें, ऐसे ऐड करें और ऐसे ऐड करें और दोनों केस में एक्स ही आए, अगर एक्स we को बिलोंग करता है तो, तो हम ओ को, इस ज़ीरो को क्या बोलते हैं, एडिटिव आइडेंटिटी। तो ये रिजल्ट भी ट्रू होना चाहिए। अगला है एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। इसका क्या मतलब है? मान लो कि हमारे पास कोई एलिमेंट है एक्स जो वी को बिलोंग कर रहा है, तो एक और एलिमेंट यहाँ पर एग्जिस्ट करेगा जो है माइनस एक्स, वो भी किसको बिलोंग करेगा, वी को बिलोंग करेगा। तब इन दोनों को ऐड करने से हमारे पास जो आंसर आना चाहिए वो ज़ीरो वेक्टर आना चाहिए। ठीक हो गया। ये हो गई चौथी प्रॉपर्टी जो वी के एलिमेंट्स को सेटिस्फाई करनी होती है। पांचवी प्रॉपर्टी हमारे पास ये है जिसको कहते हैं हम कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या है कि अगर x और y दो एलिमेंट्स हैं वी को बिलोंग करते हैं, तो अगर हम ऐसे ऐड करें या फिर इस तरीके से ऐड करें, दोनों केस में अगर आपको सेम रिजल्ट मिलता है तो इसका मतलब है कि ये वाली प्रॉपर्टी जो है वो we set के द्वारा सेटिस्फाई हो गई है। तो मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था कि वी को vector space over the field F तब कहा जाता है जब पहला केस जो है ये एडिशन ऑफ वेक्टर्स का वी के एलिमेंट जो है सेटिस्फाई करते हैं। तो वी के एलिमेंट्स के बीच में ये वाला जो इंटरनल कंपोजिशन है ये डिफाइंड हो जाए तो उस केस में वी को कहते हैं vector space over the field F। पर अकेले सिर्फ इसी कंपोजिशन के डिफाइंड होने से काम नहीं चलेगा, एक और कंपोजिशन है मल्टीप्लिकेशन, ये वाला कंपोजिशन भी यहाँ पर डिफाइंड होना चाहिए between the elements of set V। तो चलो इसकी प्रॉपर्टीज, इसके लिए कौन-कौन सी जो प्रॉपर्टीज है वो सेटिस्फाइड होनी चाहिए, तो ये देखते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ स्केलर मल्टीप्लिकेशन। मैंने ये वाली चीज़ समझानी है आपको, फिर बोल दे रहा हूँ मैं। V is a vector space over the field F तब माना जाता है जब वी जो है एडिशन से रिलेटेड सारी प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई कर दे और मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड भी सारी प्रॉपर्टीज़ को क्या कर दे, सेटिस्फाई कर दे। तो एडिशन से रिलेटेड हमारे पास पांच प्रॉपर्टीज़ थी जिसके बारे में डिस्कशन हो चुका है। अब मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड भी पांच प्रॉपर्टीज़ हैं ये पांच प्रॉपर्टीज भी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहली प्रॉपर्टी क्या है ये देखेंगे। तो फील्ड में अल्फा मान लेते हैं स्केलर है, अल्फा जो है एफ को बिलोंग करता है, एक्स जो है वी का एलिमेंट है, तो इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होगा स्केलर मल्टीप्लिकेशन, ये भी वी को बिलोंग करेगा। ये पहली प्रॉपर्टी। अगर अल्फा बीटा दो स्केलर हैं जो एफ को बिलोंग करते हैं और एक्स जो है वी को बिलोंग करता है, तो अल्फा प्लस बीटा एक्स को हम लिख सकते हैं alpha x plus beta beta x, alpha x plus beta x, ठीक है। अगर अल्फा, तीसरी प्रॉपर्टी है, अगर अल्फा एफ को बिलोंग करता है, ध्यान रखना एफ फील्ड है, फील्ड ऑफ स्केलर्स, मतलब ये अल्फा बीटा जो ले रहा हूँ ये स्केलर्स हैं और एक्स वाई जो ले रहा हूँ ये वेक्टर्स हैं। वेक्टर्स मतलब इनका नाम वेक्टर्स है और इनका नाम स्केलर्स है। तो एक्स वाई अगर वी को बिलोंग करते हैं तो अल्फा को अगर हम मल्टीप्लाई करें एक्स प्लस वाई से तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं alpha x plus alpha y. अगर अल्फा बीटा एफ को बिलोंग करते हैं, एक्स we को बिलोंग करते हैं, तो ऐसे केस में अल्फा बीटा का जो मल्टीप्लिकेशन है उसको अगर एक्स से मल्टीप्लाई करें तो उसको ऐसे लिख सकते हैं अल्फा का मल्टीप्लिकेशन बीटा एक्स के साथ। और पांचवी प्रॉपर्टी हमारे पास है कि अगर एक्स जो है अगर वो वी को बिलोंग करता है तो वन का स्केलर मल्टीप्लिकेशन एक्स के साथ इक्वल होगा एक्स के ही, और वन आपका है यूनिटी एलिमेंट है एफ में। तो ये जो पांच प्रॉपर्टीज हैं, अगर जो वी है, वी सेट है, वो इसको भी सेटिस्फाई कर दे, पांचों की पांचों को सेटिस्फाई कर दे। और इससे पहले हम एडिशन की भी पांच प्रॉपर्टीज डिस्कस कर चुके हैं, तो ये पांच प्रॉपर्टीज भी वी जो है सेटिस्फाई कर दे, तो तब हम मानेंगे कि जो वी है वो vector space है ओवर दिस फील्ड एफ। इन दोनों का भी यही मतलब है, मतलब ये वाला जो कंपोजिशन है ये वी में डिफाइंड होना चाहिए, ये वाला कंपोजिशन है ये भी वी में डिफाइंड होना चाहिए। तो इसका मतलब ये हो गया कि एडिशन ऑफ वेक्टर से रिलेटेड जो पांच प्रॉपर्टीज हैं वी उसको सेटिस्फाई करना चाहिए, और स्केलर मल्टीप्लिकेशन रिलेटेड जो पांच प्रॉपर्टीज हैं वी उनको भी सेटिस्फाई करना है वी ने। तो इस तरीके से बच्चों इस वीडियो में हमें vector space के बारे में जो कुछ समझना था वो हमने यहाँ पर समझ लिया। Thanks for watching.